दोस्तो firebolt talk to bluetooth calling smart watch को कैसे smartphone से connect करेंगे इस वीडियो मताऊंगा, वीडियो का पसंद आएगा तो like कर देना और अगर इसके unboxing वीडियो नहीं देखिए तो यहाँ बटर में जरूर देख लेना दोस्तो इस smart watch को इस से connect करने के लिए इस box की जरूरत पड़ेगी विकास box ते पीछे qr code है तो इस qr code को scan करेंगे अभी यह smartphone इस से connect का एक application डाउनलोड जाएगी तो first of all जो भी आपके पास qr code हो उससे आप इसको scan कर लेगी तो यहाँ देखिए हमने इसको scan कर लिया scan करने के बाद तो यहाँ जैसे scan करेंगे टाफिट नाम से एक application है यहाँ पर यह लगबाग 9.6 MB के application है इसको download कर लेना है install कर लेना है दोस्ता जब तक यह application download हो रही है तब तक आपको इसके बारे में कुछ बता दूँ आपके चलिए देखते है application तो यहाँ डाउनलोड हो गई है तो application को यहाँ पर हम open कर लेते हैं तो यह application है इसको open करेंगे अब इसको phone से pair करेंगे तो यहाँ पर first of all आपकी जो भी detail है उनको डाल देना है तो आपकी जो भी हाइट है इसको चूज कर लेना है इसको चूज कर लेना है done then wait इसको बाद यहाँ okay करना है अब यहाँ पर इसको allow कर देना है जैसे हमने इसको यहाँ allow किया तो I think यहाँ पर date time ओगरा सब कुछ ठीक हो जानी चाहिए फिलाल अभी नहीं हुआ है तो यहाँ से देख लेते हैं यह connect है कि नहीं है तो यहाँ से first of all आपको bluetooth on कर लेना है उसके बाद देखना है कि आपका device connect है कि नहीं है अगर नहीं है तो यह add device इस पर click करेंगे और click करने के बाद यहाँ पर जो भी allow वगरा कर देना है और location की permission वगरा मांग रहा है यह allow कर देना है उसके बाद देखिए कि मेरी यह स्मार्ट पाच है land one call me की वो आ रही है और उसके बाद यह I think इसका model number है इस पर touch करेंगे तो जैसे यहाँ पर यह इससे pair हो जाएगा त सब कुछ चेंज है यह देखो जैसे यहाँ pair हुआ छे बच के बारा मिनिट अल्रेडी सब कुछ हो गया और 55% बैटरी बता रहा है अब यहाँ पर सारी detail वगरा सब कुछ आ गई है तो इसको यहाँ से pair and connect कर देते हैं यह दाफिट है तो यहाँ से यह pair हो गया है तो यहाँ देखिए watch face वगरा बदल गया है सब कुछ हो गया है अब इसकी detail वगरा हम सब चेक करेंगे अब best part क्या है कि दोस्तों इसके अंदर में weather वगरा सब कुछ बताता है यह best part मुझे लगा दोस्तों no doubt कि smart watch जो है अच्छ का battery backup है और इसमें जो battery backup है वो सिफ 7 डिस्क है और जैसे ही अगर आप सारे notification allow करोगे तो आपका जो battery backup है न वो और भी कम हो जाएगा देखते है कि message किया है अब notification कितनी देर में आता है यहाँ पर तो आ गया और यहाँ पर शो नहीं किया जबकि मैंने message को on किया था तो यह message म दूर आएगा I think मुझे ऐसा लगता है